हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे चैनल Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, हमारा ये theory का सेशन चल रहा है जिसमें हमने Power Saw के बारे में पढ़ा था। ठीक है, अगर आपने Power Saw के लेसन की क्लास नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं। क्योंकि आज की क्लास में जो रहेंगे वो Power Saw से संबंधित क्वेश्चन आंसर रहेंगे, तो बेटर आपके लिए ये रहेगा कि पहले आप वो क्लास है वो वॉच कर लें, उसके बाद अगर आप क्वेश्चन आंसर करते हैं तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहता है, आप साथ साथ में क्वेश्चन के आंसर है वो दे पाएंगे। ठीक है, तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है क्षैतिज Band Saw. क्या पूछा गया है? क्षैतिज Band Saw फ्लेक्सिबल सा भी कहते हैं। क्षैतिज Band Saw को फ्लेक्सिबल Band Saw भी कहते हैं। क्या क्षैतिज Band Saw होते हैं उसको फ्लेक्सिबल Band Saw बोला जाता है? तो डियर फ्रेंड, ये हमारा सही है। क्षैतिज Band Saw को क्या है, फ्लेक्सिबल Band Saw भी बोला जाता है, क्योंकि हमें ट्रू और फॉल्स इसमें चूज करने हैं। नेक्स्ट है क्षैतिज Band Saw में ब्लेड वो एंडलेस होती है। तो जो हमने क्षैतिज Band Saw है या फिर फ्लेक्सिबल सा मशीन है, उसमें हमने पढ़ा था कि ब्लेड को एंडलेस होती है या फिर फॉरवर्ड और रिटर्न स्ट्रोक में चलती है, तो उसमें क्या होती है, हमारी ब्लेड वो एंडलेस होती है, यानी कि सेकंड भी हमारा क्या रहेगा, ट्रू रहेगा, करेक्ट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट है क्षैतिज Band Saw में मशीन में स्ट्रोक की संख्या कम होती है। तो अभी जस्ट हमने पढ़ा कि एंडलेस होती है, यानी कि उसमें स्ट्रोक नहीं होते हैं, लेकिन ये क्या पूछ रहा है कि स्ट्रोक की संख्या कम होती है, तो उसमें तो स्ट्रोक होते ही नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा रॉन्ग आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्षैतिज Band Saw में ब्लेड लगातार चलता है। तो क्या क्षैतिज Band Saw होता है वो लगातार उसमें ब्लेड चलता है? बिल्कुल डियर फ्रेंड, लगातार चलता है, क्योंकि उसमें एंडलेस ब्लेड रहता है। ठीक है, जो क्या कंटिन्यू चलता हुआ कटिंग करता है, आगे पीछे नहीं चलता है। ठीक है, तो ये क्या करेक्ट हो जाएगा, क्षैतिज Band Saw में ब्लेड लगातार चलता है। ठीक है, क्षैतिज Band Saw में गति परिवर्तन के लिए गियर का प्रयोग किया जाता है। क्या गति परिवर्तन के लिए गियर का प्रयोग किया जाता है? क्षैतिज Band Saw या फ्लेक्सिबल सा में गति परिवर्तन के लिए क्या गियर का प्रयोग किया जाता है? तो डियर फ्रेंड, उसमें गियर का प्रयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि उसमें गति परिवर्तन होती ही नहीं है। फॉरवर्ड और रिटर्न स्ट्रोक तो आता ही नहीं है ना उसमें, वो तो कंटिन्यू कटिंग करता रहता है, लगातार चलती रहती है ना उसमें, तो एक मोशन में चलती रहती है ब्लेड, ऐसे जैसे कि आरा मशीन पर चलती है ब्लेड, तो उसी टाइप में चलती रहती है, तो गति परिवर्तन तो हो ही नहीं रही, एक ही गति में चल रहा है। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये रॉन्ग आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्षैतिज Band Saw में गति परिवर्तन स्टेप कोन पुली द्वारा किया जाता है। जो ये है गति परिवर्तन स्टेप कोन पुली द्वारा किया जाता है, तो स्टेप कोन पुली जो लगी रहती है वो क्या करती है, वो स्पीड को कम या ज्यादा करती है। ठीक है, क्या करती है वो, स्पीड को कम या ज्यादा करती है कि हमें ज्यादा स्पीड पर चलाना है या कम स्पीड पर चलाना है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है, Power Saw में मोटर की रोटरी मोशन को क्रैंक यंत्रावली द्वारा लीनियर मोशन में बदला जाता है। क्या बोला है कि Power Saw में मोटर की रोटरी मोशन को क्रैंक यंत्रावली द्वारा लीनियर मोशन में बदला जाता है। तो हमने पीछे लेसन में पढ़ा था, कल का जो लेसन रहा था उसमें हमने पढ़ा था कि किस मोशन के द्वारा, किसके द्वारा हम क्या है रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में क्या करते हैं, परिवर्तित करते हैं। तो उसी के बारे में इसमें पूछा हुआ है। तो क्या क्रैंक के द्वारा करते हैं? तो डियर फ्रेंड बिल्कुल क्रैंक के द्वारा क्या करते हैं, रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में चेंज किया जाता है। नेक्स्ट है, Power Saw में दबाव हाथ के द्वारा दिया जाता है। क्या Power Saw में हम दबाव देते हैं वो हाथ के द्वारा दिया जाता है? नहीं डियर फ्रेंड, क्या ऑटोमेटिक उसमें क्या प्रेशर रहता है, ठीक है, जो ऊपर उसमें रैंक बना होता है उसके प्रेशर से क्या होता है, उसके दबाव से क्या होता है, ब्लेड नीचे की तरफ प्रेशर उसमें लगता रहता है। नेक्स्ट है, Power Saw में हाइड्रोलिक सिस्टम या भार समायोजित करके दबाव दिया जाता है। Power Saw में हाइड्रोलिक सिस्टम या भार समायोजित करके दबाव दिया जाता है। क्या ये बात करेक्ट है? क्या ये सही बोल रहा है डियर फ्रेंड? फटाफट से कमेंट कीजिए। तो बिल्कुल डियर फ्रेंड ये क्या है, सही बात है। Power Saw में हाइड्रोलिक सिस्टम या फिर भार समायोजित करके क्या दबाव को दिया जाता है कि कम प्रेशर देना है या ज्यादा प्रेशर हमें देना है। नेक्स्ट है, Power Saw blade जिसके दांतों की पिच अधिक होती है। क्या बोला है? जिसके दांतों की पिच अधिक होती है उसका प्रयोग रफ कटिंग के लिए करते हैं। तो डियर फ्रेंड हमने पढ़ा था कि रफ कटिंग के लिए हम किस पिच ब्लेड का प्रयोग करते हैं, तो जहां पर पिच, दांतों की पिच है वो अधिक है तो वो क्या रफ कटिंग करेगी? नहीं डियर फ्रेंड, वो क्या करेगी, फाइन कटिंग करेगी, क्योंकि दांतों की पिच है वो अधिक है, ठीक है। तो इसमें क्या बोला गया है, Power Saw blade जिसके दांतों की पिच अधिक होगी उसका प्रयोग रफ कटिंग के लिए किया जाता है। तो क्या डियर फ्रेंड किया जाता है? तो दांतों की पिच अधिक होगी, सॉरी डियर फ्रेंड, दांतों की पिच अधिक होगी मतलब दांतों के बीच में क्या गैप ज्यादा है। अब गैप ज्यादा होगा तो वो बिल्कुल क्या करेगा, रफ कटिंग ही करेगा। क्या करेगा वो, रफ कटिंग ही करेगा, ठीक है। दांतों के बीच, बीच में अगर दूरी कम रहेगी यानी कि दांतों की पिच कम रहेगी तो क्या फाइन कटिंग करेगा। तो इसका क्या ये करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है इलेवन नंबर, नरम धातुओं के लिए ब्लेड के दांतों की संख्या अधिक होनी चाहिए। क्या नरम धातुओं के लिए ब्लेड के दांतों की संख्या वो अधिक होनी चाहिए? तो डियर फ्रेंड ये क्या हमारा रॉन्ग आंसर है। ये रॉन्ग आंसर कैसे है, जैसे कि हमने पीछे लेसन में पढ़ा था कि नरम धातुओं की कटिंग के लिए क्या होती है, प्रति 25 मिलीमीटर में 14 दांते मिनिमम कटे हुए होने चाहिए, ठीक है। यानी कि नरम धातुओं की कटिंग के लिए किस पिच ब्लेड का यूज करेंगे, तो यानी कि जिसकी पिच अधिक होगी उसका यूज करेंगे ताकि नरम धातु के कण वो दांतों के बीच में फंस ना सके, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा हमारा।
नेक्स्ट है, आमतौर पर Power Saw ब्लेड में प्रति 25 मिलीमीटर दांतों की संख्या 4 से 14 होती है। आमतौर पर Power Saw ब्लेड में प्रति 25 मिलीमीटर से दांतों की संख्या वो 4 से 14 तक होती है। क्या ये करेक्ट बोल रहा है डियर फ्रेंड? क्या ये करेक्ट बोल रहा है कि 25 मिलीमीटर की दूरी में 4 से 14 दांते तक कटे होते हैं? तो बिल्कुल क्या होती है, Power Saw में 4 से 14 दांते तक क्या होती है, अलग अलग पिच के चार टाइप के ब्लेड हमारे मिलते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, ये आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है थर्टीन नंबर, पतली धातुओं की कटिंग के लिए चौदह दांते प्रति 25 मिलीमीटर के ब्लेड का प्रयोग करते हैं। पतली धातुओं की कटिंग के लिए चौदह दांते प्रति 25 मिलीमीटर के ब्लेड का प्रयोग है वो करते हैं। क्या ये सही बोल रहा है? क्या ये सही बोल रहा है डियर फ्रेंड? पतली धातुओं की कटिंग करनी है हमने, और क्या 25 मिलीमीटर में चौदह ही दांते कटे हुए हैं, क्या इस ब्लेड का हम यूज करेंगे? क्या इस ब्लेड का यूज हम करेंगे डियर फ्रेंड? फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। इसका आंसर हमने पीछे की क्लास में ही पढ़ा था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, सामान्य कार्यों के लिए 10 दांते प्रति 25 मिलीमीटर का ब्लेड प्रयोग किया जाता है। क्या सामान्य कार्यों के लिए 10 दांते कटते हुए हैं प्रति 25 मिलीमीटर दूरी में, तो क्या वो सही है? तो वो डियर फ्रेंड क्या हमारा होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। अभी आपको 13 नंबर का आंसर भी पता चल गया होगा, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर जिन्होंने कमेंट नहीं किया तो कोई इश्यू नहीं है डियर फ्रेंड, मैं आपको बता देता हूं कि ये भी क्या हमारा करेक्ट रहेगा, यानी कि पतली दांतों के लिए 14 दांतों की पिच वाला ब्लेड हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, मोटे स्टोक की कटिंग के लिए 14 दांते प्रति 25 मिलीमीटर का ब्लेड प्रयोग करते हैं। क्या मोटे स्टोक की कटिंग यानी कि मोटी धातु है उसकी कटिंग के लिए 14 दांतों वाले प्रति 25 मिलीमीटर वाला ब्लेड हम यूज करेंगे? तो डियर फ्रेंड अब 14 दांते वाले तो क्या हो गया, फाइन पिच ब्लेड आ गया, तो वहां पर क्या हम coarse medium fine coarse medium भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। या फिर 10 दांतों वाले 8 दांतों वाले ब्लेड भी हम क्या है यूज कर सकते हैं। तो क्या होगा, ये आंसर हमारा क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। 14 दांतों वाली क्या है, पतली धातु या फाइन कार्यों के लिए हम क्या है यूज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट इसमें क्या दिया हुआ है, नेक्स्ट दिया हुआ है सिक्सटीन नंबर। सिक्सटीन नंबर में क्या दिया हुआ है हमारा, इसमें दिया हुआ है ब्लेड का चयन करते समय उसके कम से कम पांच या छह दांते स्टोक मोटाई पर होने आवश्यक हैं। ब्लेड का चयन करते समय उसके कम से कम पांच या छह दांते स्टोक मोटाई पर होना क्या जरूरी होता है? तो डियर फ्रेंड हमने पीछे लेसन में क्या पढ़ा था कि दो से तीन दांते हैं वो धातु की मोटाई पर क्या टिके हुए होने चाहिए, ठीक है। इसमें क्या दिया, पांच से छह दांते दिए हुए हैं, तो क्या ये करेक्ट बोल रहा है, क्या ये करेक्ट बोल रहा है डियर फ्रेंड? नहीं, ये क्या है, इनकरेक्ट है। दो से तीन दांते टिके हुए होने चाहिए मैक्सिमम।
नेक्स्ट है हमारा Power Saw में कटिंग स्ट्रोक आगे जाते समय होता है। Power Saw में कटिंग स्ट्रोक आगे जाते समय होता है। डियर फ्रेंड मैं आपको बता दूं, नॉर्मली जो रहता है वो पीछे की साइड होता है, पीछे यानी कि वापसी स्ट्रोक में होता है, रिटर्न स्ट्रोक में कटिंग होती है ज्यादातर Power Saw में। लेकिन कुछ एक विशेष Power Saw होते हैं जिनमें क्या है, फॉरवर्ड स्ट्रोक में या कटिंग स्ट्रोक है वो आगे की तरफ रखा जाता है। तो ये ना तो हम इसको गलत बोल सकते हैं ना ही इसको सही बोल सकते हैं, ठीक है। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि नॉर्मली अगर पूछा हुआ है तो क्या रिटर्न स्ट्रोक में कटिंग रहती है, वापसी स्ट्रोक में, ठीक है। और अगर फॉरवर्ड स्ट्रोक दिया हुआ है, रिटर्न स्ट्रोक नहीं दिया हुआ है, तो वहां पर क्या हम फॉरवर्ड स्ट्रोक को भी राइट कर सकते हैं। लेकिन वो किस हिसाब से राइट करेंगे, वो जो मशीन निर्माता है, जो मैन्युफैक्चरर है, उसके इंस्ट्रक्शन के हिसाब से, उसके निर्देशानुसार हम क्या है उसको राइट या रॉन्ग चूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है 18 नंबर, Power Saw में ब्लेड के दांतों का रुख मोटर की तरफ रखा जाता है। बिल्कुल ये क्या हमारा करेक्ट है, हमने पीछे ही लेसन में पढ़ा था कि दांतों का जो रुख होता है Power Saw में वो किधर रखा जाता है, मोटर की तरफ रखा जाता है, क्योंकि Power Saw है वो रिटर्न स्ट्रोक में कटिंग करता है ज्यादातर, ठीक है। नेक्स्ट है 19 नंबर, Power Saw वापसी स्ट्रोक पर कटिंग करता है, तो ये भी हमारा करेक्ट है। Power Saw में कूलेंट मोटर द्वारा चलाया जाता है, बिल्कुल मोटर द्वारा चलता है Power Saw में। नेक्स्ट है, विभिन्न प्रोफाइल में धातु काटने के लिए Circular Saw का प्रयोग किया जाता है। क्या विभिन्न प्रोफाइल में धातु काटने के लिए, यानी कि अलग-अलग एंगल में या कहीं गोलाई में, कहीं कैसे टाइप में, कहीं किस टाइप में धातु काटने के लिए क्या Circular Saw का मशीन का यूज हम करते हैं? तो पीछे हमने लेसन में क्या पढ़ा था, Circular Saw मशीन का यूज हम कहां पर करते हैं, जहां मोटे सेक्शन की धातु हमें काटनी हो वहां पर किसका यूज करते हैं, मोटे सेक्शन की धातु के लिए हम किसका यूज करते हैं, Circular Saw मशीन का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर तो Circular Saw का प्रयोग दिया विभिन्न प्रोफाइल के लिए, तो यहाँ क्या आंसर करेक्ट होगा, क्योंकि ये तो रॉन्ग हो गया। तो यहाँ पर आंसर करेक्ट क्या होगा, कौन सी मशीन है जिसके द्वारा हम विभिन्न प्रोफाइल में धातु काटने के लिए यूज करते हैं, कौन सी Power Saw होती है डियर फ्रेंड, तो वो हमारी होती है Contour Saw. कौन सी, Contour Saw, ठीक है। Contour Saw Power Saw जो होती है Contour Saw, उसके द्वारा क्या हम विभिन्न प्रोफाइल में धातु को काट सकते हैं, क्योंकि उसकी टेबल को क्या हम किसी भी एंगल पर घुमा सकते हैं या सेट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, Contour Saw का प्रयोग विभिन्न प्रोफाइल में धातु काटने के लिए किया जाता है, बिल्कुल हमने अभी अभी पढ़ा है। Contour Saw blade के सिरे बट वेल्डिंग मशीन द्वारा क्या है जोड़े जाते हैं। तो क्या Contour Saw blade के सिरे है वो बट वेल्डिंग द्वारा क्यों जोड़े जाते हैं, क्योंकि Contour Saw पे क्या होती है, एक कंटिन्यू उसमें क्या होती है, कटिंग होती रहती है, यानी कि स्टॉक में कटिंग नहीं होती, उसमें क्या होता है लगातार धातु की कटिंग होती रहती है एक सर्कुलर मोशन में। तो ये भी हमारा क्या है करेक्ट हो जाएगा, बट जॉइंट लगाया जाता है उसमें।
नेक्स्ट है, कंटूर सा ब्लेड की मरम्मत करते समय ब्लेड के सिरों को काटने के लिए सीयर का प्रयोग किया जाता है, जिसके लिए इस मशीन में गियर फिट रहता है। क्या ये बात करेक्ट है? क्या ये बात डियर फ्रेंड करेक्ट है? किसी को मालूम है तो इसके आंसर दीजिए, क्योंकि ये लेसन में हमने नहीं पढ़ा था, लेकिन कोई इश्यू नहीं है, लेसन में नहीं आया, क्वेश्चन में आ गया। अगर आप क्वेश्चन देख रहे हैं, आप इनको समझ पा रहे हैं, तो बिल्कुल आपका यहाँ से इस चीज को क्या कैच कर सकते हैं। तभी मैं आपको बोलता हूँ कि कुछ क्या होती है कि लेसन में कुछ बातें आती है, कुछ क्वेश्चन आंसर में आती है, तो क्या सभी वीडियो आपको क्या दिल से अटैच होकर देखना चाहिए ताकि कोई भी पॉइंट आपका छूट ना सके। जैसे कि अभी इसमें दिया हुआ है, क्या दिया हुआ, कंटूर सा ब्लेड की मरम्मत करते समय ब्लेड के सिरों को काटने के लिए सीयर का प्रयोग किया जाता है, जिसके लिए इस मशीन में गियर फिट रहता है। ये बात हमने क्या लेसन में नहीं पढ़ी थी, लेकिन ये यहाँ पर आ गई। तो डियर फ्रेंड मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आ गई। डियर फ्रेंड हम मैं आपको बता देता हूँ कि उसमें क्या होता है, मशीन में एक गियर लगा होता है उसके पास में, जिसके द्वारा क्या है सीयर चलता है। सीयर से क्या हम ब्लेड की कटिंग कर सकते हैं और उसको क्या है सही सेट करके सही साइज में कटिंग करके समतल, और उसको क्या बट जॉइंट द्वारा बट वेल्डिंग करके क्या जोड़ सकते हैं। इसके लिए क्या होता है, इसमें सीयर साथ में ही लगा होता है। नेक्स्ट है, कंटूर सा मशीन में बट वेल्डिंग का अटैचमेंट साथ लगा होता है, तो बिल्कुल साथ लगा होता है। हमने अभी जस्ट पढ़ा है क्या सीयर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो 25 नंबर का क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 26 नंबर, Circular Saw मशीन का प्रयोग पतली धातुओं की कटिंग के लिए करते हैं। तो जस्ट मैंने यहां पर आपको बताया था Circular Saw मशीन का प्रयोग वो कैसी धातुओं पर करते हैं। तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट डालिए, ये राइट है या रॉन्ग है, ठीक है डियर फ्रेंड। नेक्स्ट है, Circular Saw मशीन का प्रयोग मोटे सेक्शन की धातुओं की कटाई के लिए किया जाता है। अभी क्या इसके अपोजिट पूछ लिया, Circular Saw मशीन का प्रयोग मोटे सेक्शन की धातुओं की कटाई के लिए किया जाता है। इसमें पूछा है क्या धातुओं की, पतली धातुओं की कटाई के लिए, तो 26 और 27 नंबर, 26 और 27 नंबर में कौन सा आंसर आपका करेक्ट है, फटाफट से कमेंट कीजिए डियर फ्रेंड। 26 सही है या 27 नंबर सही है, 26 नंबर सही है या 27 नंबर सही है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़िए डियर फ्रेंड, फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट छोड़िए। चलिए डियर फ्रेंड, जिसने भी कमेंट किया है अच्छी बात है, नहीं किया तो मैं आपको बता देता हूं 26 नंबर है वो हमारा रॉन्ग है, 26 नंबर है वो रॉन्ग है, 27 नंबर है वो हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, कंटूर सा मशीन में कोणीय कटिंग के लिए ब्लेड को कोण पर सेट किया जाता है। कंटूर सा मशीन में कोणीय कटिंग के लिए ब्लेड को कोण पर सेट करते हैं। अभी मैंने जस्ट आपको यहां पर बताया था कि कंटूर सा मशीन का जब जिक्र हुआ था तो मैंने बताया था कि किस चीज को कोण पर सेट करते हैं। तो डियर फ्रेंड टेबल को किसको सेट पर करते हैं, टेबल को सेट करते हैं किसी भी कोण पर, न कि ब्लेड को सेट किया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट है कंटूर सा मशीन में कोणीय कटिंग के लिए वर्किंग टेबल को कोण पर सेट किया जाता है। बिल्कुल ये आंसर क्या हमारा करेक्ट है, जस्ट हमने अभी अभी क्या क्लियर किया है। नेक्स्ट है थर्टी नंबर, इसमें क्या दिया हुआ है? इसमें दिया हुआ है कंटूर सा में ब्लेड इधर उधर न भागे, इसके लिए गाइड लगा होता है। कंटूर सा में क्या होता है, ब्लेड इधर उधर ना भागे, क्योंकि उसको क्या जो हमारा टेबल होता है उसको क्या किसी भी कोण पर हम क्या सेट कर सकते हैं, तो ब्लेड उधर उधर ना भागे इसके लिए गाइड लगा होता है जो ब्लेड को इधर उधर नहीं जाने देता है, जो क्या ब्लेड को दूसरी जगह कहीं पर नहीं जाने देता है। तो क्या ये बात करेक्ट है? क्या ये करेक्ट है डियर फ्रेंड? तो डियर फ्रेंड ये बिल्कुल क्या हमारा राइट आंसर है। क्या है? बिल्कुल ये हमारा राइट आंसर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट में क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट हमारे यहाँ ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, देख लेते हैं कितने क्वेश्चन है। चलिए डियर फ्रेंड 15 क्वेश्चन है, चलिए इसी क्लास में कर लेते हैं क्योंकि नेक्स्ट जो क्लास रहेगी वो फिर बिल्कुल ही छोटी रहेगी। तो चलिए इसी में इसको क्या क्लियर कर लेते हैं। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्षैतिज बैंड सा मशीन में क्या बोला इसने, क्षैतिज बैंड सा मशीन में खाली स्थान। आगे पूछा है स्ट्रोकों की संख्या वो कम होती है, ब्लेड वो लगातार चलता है, स्ट्रोकों की संख्या अधिक होती है, या फिर उपरोक्त सभी। तो क्षैतिज बैंड सा मशीन कौन सी होती है, फ्लेक्सिबल सा मशीन हमारी होती है। ठीक है डियर फ्रेंड, क्षैतिज बैंड सा मशीन कौन सी होती है, फ्लेक्सिबल सा मशीन होती है। और उसमें क्या होती है, स्ट्रोकों की संख्या कम होती है या ब्लेड लगातार चलता है या फिर स्ट्रोकों की संख्या ज्यादा होती है। तो डियर फ्रेंड उसमें क्या होता है, हमारा ब्लेड है वो लगातार कटिंग करता रहता है। ठीक है, नेक्स्ट है टू नंबर, क्षैतिज बैंड सा का दूसरा नाम क्या है? तो जस्ट मैंने अभी बताया था क्षैतिज बैंड सा का दूसरा नाम क्या होता है, फ्लेक्सिबल सा होता है। ठीक है, नेक्स्ट है थ्री नंबर, इसमें क्या दिया हुआ है, इसमें दिया हुआ है क्षैतिज बैंड सा में गति परिवर्तन के लिए खाली स्थान प्रयोग करते हैं। क्षैतिज बैंड सा में गति परिवर्तन के लिए यानी कि गति को क्या कम या ज्यादा करने के लिए किसका यूज करते हैं, क्या गियर का यूज करते हैं, स्टेप कोन पुली का यूज करते हैं, उपरोक्त दोनों का यूज करते हैं या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हमने लेसन में भी क्लियर किया था, अभी जस्ट क्या ऊपर क्वेश्चन भी आया था वहां पर भी क्या हमने इसको क्लियर किया था। तो डियर फ्रेंड फटाफट से बताइए क्या आंसर इसका करेक्ट रहेगा। तो थ्री नंबर का क्या आंसर रहेगा डियर फ्रेंड हमारा, थ्री नंबर का हमारा रहेगा स्टेप कोन पुली। क्या रहेगा, स्टेप कोन पुली, बी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है फोर नंबर, इसमें क्या दिया हुआ है, Power Saw में मोटर की रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में बदलते हैं। Power Saw में क्या होता है, मोटर की रोटरी मोशन रहती है, उसको लीनियर मोशन में बदलेंगे तभी हमारा ब्लेड आगे पीछे चलेगा। तो वो किसके द्वारा बदला जाता है, क्या रेंक और पिनियन के द्वारा, क्या वर्म गियर के द्वारा, क्या क्रैंक यंत्रावली के द्वारा, या फिर उपरोक्त सभी के द्वारा। तो जो हम ट्रू और फॉल्स वाले क्वेश्चन आंसर कर रहे थे वहां पर हमने इसका आंसर देखा था। तो इसका आंसर डियर फ्रेंड क्या करेक्ट हो जाएगा फोर नंबर का? तो डियर फ्रेंड फोर नंबर का हमारा आंसर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि किसका यूज करते हैं, क्रैंक यंत्रावली का यूज है वो Power Saw में मोटर की रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में बदलने के लिए काम में आता है। ठीक है, नेक्स्ट है Power Saw में दबाव खाली स्थान द्वारा दिया जाता है। Power Saw में दबाव वो हाथ के द्वारा दिया जाता है, या हाइड्रोलिक सिस्टम द्वारा, या भार के द्वारा, या फिर उपरोक्त बी व सी में से किसी एक के द्वारा। तो Power Saw में दबाव किसके द्वारा दिया जाता है? हाइड्रोलिक सिस्टम और भार के द्वारा दिया जाता है, यानी कि इन दोनों में से एक हो जाएगा। तो डी आंसर इसमें हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है डियर फ्रेंड, यानी कि अगर आप क्लास को अच्छे से लेते हैं और क्वेश्चन आंसर की क्लासें रहती है उनको अगर आप अच्छे से स्टडी करते हैं, अच्छे से वॉच करते हैं, तो डियर फ्रेंड मान के चलिए आपका कोई भी क्वेश्चन है वो नहीं छूटेगा। कोई भी क्वेश्चन आप कहीं भी कंपटीशन लेवल का एग्जाम दे दीजिए, या फिर आप ITI लेवल का, अप्रेंटिसशिप लेवल का कोई भी एग्जाम देंगे तो आपका क्वेश्चन है वो बाहर से ना आने के कोई चांसेस नहीं है। ठीक है, क्योंकि मैं आपको क्या एक एक चीज है वो बिल्कुल क्लियर करवाता चल रहा हूँ। जो हमें लेसन में नहीं मिलता वो क्वेश्चन आंसर में मिल जाता है, जो क्वेश्चन आंसर में नहीं मिलता वो चीजें हमें लेसन में मिल जाती है। तो इसीलिए कोई भी अगर आप क्लास देख रहे हैं तो दिल से अटैच होकर देखिएगा, आपको जरूर उस चीज का प्रॉफिट मिलेगा। आप अपने लेवल को क्या है अप कर सकते हैं, नेक्स्ट लेवल के लिए आप क्वालिफाई हो सकते हैं। ठीक है डियर फ्रेंड, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है डियर फ्रेंड, ताकि आपको डेली जो हमारा शाम को आठ बजे वीडियो आता है क्लास का, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। शाम छह बजे क्वेश्चन आंसर की क्विज आती है, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। ठीक है, इसके अलावा कोई भी रिक्वायरमेंट आती है, कोई भी नोटिफिकेशन आता है ITI, अप्रेंटिसशिप, सीटीआई से लेवल रिलेटेड, यानी कि टेक्निकल कोई भी नोटिफिकेशन आता है, आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है सिक्स नंबर, Power Saw के द्वारा नरम धातुओं की कटिंग के लिए खालिस्तान ब्लेड प्रयोग किए जाते हैं। Power Saw के द्वारा नरम धातुओं की कटिंग के लिए खालिस्तान ब्लेड प्रयोग किए जाते हैं। दांतों की संख्या अधिक वाले, दांतों की संख्या कम वाले, कम पिच वाले, या फिर उपरोक्त कोई नहीं। तो Power Saw के द्वारा नरम धातु की कटिंग के लिए किस ब्लेड का प्रयोग किया जाता है? तो डियर फ्रेंड इसमें आ जाएगा दांतों की संख्या जिसमें कम होती है उसका यूज हम कहां पर करते हैं, नरम दांतों की कटिंग के लिए करते हैं। अब मैंने ये भी आपको बताया था लेसन में कि नरम दांतों की कटिंग के लिए दांतों की संख्या कम वाले ब्लेड का ही यूज क्यों करते हैं, क्योंकि नरम धातु के कण वो दांतों के बीच ना फंस सके, आसानी से बाहर निकल सके। ठीक है, नेक्स्ट हमारा सेवन नंबर, इसमें दिया हुआ है आमतौर पर Power Saw ब्लेड में 25 मिलीमीटर दूरी में दांतों की संख्या खाली स्थान होती है। तो ये हमने क्या है क्वेश्चन आंसर जो ट्रू और फॉल्स वाले थे उनमें हमने स्टडी किया था कि 8 से 30 होते हैं, 5 से 20 होते हैं, 4 से 14 होते हैं या फिर 5 से 25 होते हैं। तो आमतौर पर 25 मिलीमीटर दूरी में Power Saw में कितने दांते कटे हुए होते हैं? डियर फ्रेंड फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए डियर फ्रेंड कितने दांते कटे होते हैं? 4 से 14 दांते कटे हुए होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा एट नंबर, नेक्स्ट एट नंबर में क्या दिया हुआ है? सामान्य कार्यों के लिए, सामान्य कार्यों में जो Power Saw ब्लेड प्रयोग किया जाता है उसमें प्रति 25 मिलीमीटर में दांतों की संख्या होती है। ये भी हमने पीछे अभी जस्ट क्लियर किया था क्वेश्चन आंसर में। तो डियर फ्रेंड फटाफट से बताइए कि नॉर्मल कार्यों के लिए किस पिच ब्लेड का यूज करते हैं या प्रति सेंटीमीटर पच्चीस, प्रति 25 मिलीमीटर में कितने दांतों की संख्या वाला ब्लेड यूज करते हैं? क्या 14 दांते वाला, 10 दांते वाला, 8 दांतों वाला या फिर 5 दांतों वाला ब्लेड है वो नॉर्मल कार्यों के लिए यूज किया जाता है। तो नॉर्मल कार्यों के लिए कौन सा ब्लेड यूज किया जाता है? 10 दांतों वाला ब्लेड है वो नॉर्मल कार्यों के लिए यूज किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा 11 नंबर। नेक्स्ट 11 नंबर है, इसमें क्या दिया हुआ है? धातु के मोटे सेक्शन की कटिंग करने के लिए खाली स्थान प्रयोग किया जाता है। धातु के मोटे सेक्शन की कटिंग के लिए कौन सा हम Power Saw यूज करते हैं? Contour saw, horizontal saw, circular saw या फिर Power Saw. तो मोटे सेक्शन कार्यों के लिए हमने जो ट्रू और फॉल्स वाले क्वेश्चन थे उनमें क्लियर किया था कि Circular Saw का प्रयोग वो मोटे सेक्शन वाले धातु की कटिंग के लिए यूज में करते हैं। और Contour Saw का यूज कहां पर करते हैं? किसी भी प्रोफाइल या कोई भी आकार हमें बनाना हो, कोई भी शेप बनानी हो, उसमें Contour Saw ब्लेड का यूज, सॉरी Contour Saw का मशीन का प्रयोग हम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, इस सा में वर्ताकार आकृति में ब्लेड लगा होता है। इस सा में वर्ताकार आकृति में ब्लेड लगा होता है। कौन सी सा होती है जिसमें क्या गोलाई में ब्लेड लगा होता है? Circular saw, power saw, horizontal saw या फिर Contour Saw. वर्ताकार आकृति में ब्लेड है वो किस सा में लगा होता है? कौन सी सा होती है डियर फ्रेंड हमारी? तो वो हमारी होती है Circular Saw. कौन सी? Circular Saw होती है जिसमें क्या होती है? वर्ताकार आकृति में क्या हमारा ब्लेड है वो चलता है गोलाई में। ठीक है, नेक्स्ट है थर्टीन नंबर, इस सा में एंडलेस ब्लेड लगा होता है। अब एंडलेस ब्लेड कौन सी सा में होता है? पावर सा में, Contour Saw में, फ्लेक्सिबल सा में और उपरोक्त बी और सी दोनों में। तो डियर फ्रेंड Contour Saw और फ्लेक्सिबल सा दोनों में क्या लगा होता है हमारा? एंडलेस ब्लेड लगा होता है। यानी कि ये क्या करते हैं, लगातार कटिंग करते रहते हैं, उनमें स्टॉक में कटिंग है वो नहीं होती है। किसमें? Contour Saw और फ्लेक्सिबल सा ब्लेड में। तो थर्टीन नंबर का क्या हो जाएगा हमारा? डी आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा। थर्टीन नंबर का क्या हो जाएगा? डी आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट इसमें देख लेते हैं फोर्टीन नंबर। नेक्स्ट फोर्टीन नंबर में क्या दिया हुआ है? फोर्टीन नंबर में दिया हुआ है, इस सा मशीन में ब्लेड के सिरों को वेल्ड करने के लिए बट वेल्ड अटैचमेंट लगा होता है। अब कौन सी वेल्डिंग में, सॉरी, कौन सी मशीन में, कौन सी Power Saw मशीन में जो है वो वेल्डिंग अटैचमेंट है वो साथ में ही लगा होता है? क्या कंटूर सा में होता है, क्या Power Saw में होता है, क्या फ्लेक्सिबल सा में होता है, क्या सर्कुलर सा में होता है? तो जहां पर हम ट्रू और फॉल्स वाले क्वेश्चन देख रहे थे वहां पर मैंने ये बात आपको क्लियर की थी, जहां पर एक सीयर लगा हुआ था ब्लेड की कटिंग के लिए, तो वो कौन सी मशीन थी डियर फ्रेंड, वो कौन सी मशीन थी? फटाफट से कमेंट कीजिए कौन सी मशीन थी डियर फ्रेंड। तो वो थी हमारी कंटूर सा मशीन। कौन सी थी? कंटूर सा मशीन थी। ठीक है, नेक्स्ट हम देख लेते हैं, नेक्स्ट हम देख लेते हैं नाइन नंबर। नेक्स्ट कौन सा बच गया हमारा? Nine number. इसमें क्या है? Power Saw में कटिंग स्ट्रोक होता है। Power Saw में स्टिंग कटिंग स्ट्रोक कौन सा होता है? आगे जाने वाला या फिर पीछे जाने वाला या फिर कोई भी आगे या पीछे वाला या फिर उपरोक्त कोई नहीं। तो Power Saw का कटिंग स्ट्रोक कौन सा होता है डियर फ्रेंड? हमने ये सबसे पहले ही क्लियर किया था कि Power Saw का कटिंग स्ट्रोक होता है वो पीछे जाने वाला होता है। कौन सा होता है? पीछे जाने वाला कटिंग स्ट्रोक होता है। कुछ एक Power Saw में आगे जाने वाला भी कटिंग स्ट्रोक रहता है, लेकिन उसके लिए क्या है, इसके लिए क्या है कि जो निर्माता है उसके द्वारा क्या है निर्देश दिए जाते हैं कि इसका फॉरवर्ड स्ट्रोक में कटिंग है या रिटर्न स्ट्रोक में कटिंग रहती है। ठीक है, नेक्स्ट है टेन नंबर। नेक्स्ट है टेन नंबर, विभिन्न प्रोफाइल में धातु की कटिंग करने के लिए खालिस्तान सा प्रयोग किया जाता है। विभिन्न प्रोफाइल में धातु की कटिंग करनी है तो डियर फ्रेंड अब तक तो आपको याद भी हो गया होगा कौन सी सा होती है, क्या Power Saw होती है, क्या सर्कुलर सा होती है, क्या फ्लेक्सिबल सा होती है, क्या कंटूर सा होती है। तो डियर फ्रेंड कौन सी होती है? कंटूर सा हमारी होती है, वो विभिन्न प्रोफाइल में क्या है धातु को काट सकती है। यानी कि डियर फ्रेंड ये जितने भी आपको क्वेश्चन जो मिल रहे हैं मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है सारे, दो से तीन बार इनका रिवाइज भी हो गया, अब भी जस्ट रिवीजन हो गया, एक से दो बार आप क्लास देखेंगे तो आपका क्या बहुत अच्छे से ये सब याद हो जाएगा। ठीक है, दिल से अटैच होकर देखने की आवश्यकता है, ज्यादा कुछ हार्ड नहीं आता है टेक्निकल में, बस थोड़ा सा क्या है दिल से अटैच होकर अगर आप क्लासों को वॉच करते हैं तो बार बार आपको याद करने की आवश्यकता वो नहीं रहती है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा फिफ्टीन नंबर। इसमें क्या दिया हुआ है, इस सा में गति कम या अधिक करने के लिए स्टेप कोन पुली फिट होती है। अभी अभी जस्ट ही ऊपर हमने पढ़कर आए हैं, इसको अभी जस्ट पढ़कर आए हैं। कौन सी होती है डियर फ्रेंड? फ्लेक्सिबल सा होती है, सर्कुलर सा होती है, कंटूर सा होती है, या फिर ए और सी दोनों होती है। कौन सी होती है डियर फ्रेंड जिसमें क्या है स्पीड को कम या ज्यादा करने के लिए स्टेप कोन पुली लगी हुई होती है? तो डियर फ्रेंड हमारी कौन सी होती है? फ्लेक्सिबल सा और कंटूर सा होती है, जिसमें क्या स्पीड को कम या ज्यादा हम कर सकते हैं। किसके द्वारा कर सकते हैं? स्टेप कोन पुली उसमें लगी हुई होती है। ठीक है डियर फ्रेंड, हमारा जो ये Power Saw का जो सेशन था वो क्लियर हो गया है। ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही है। क्वेश्चन आंसर अगर आप देखना चाहते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन आंसर भी है, थोड़ा सा वीडियो को बैक करके आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं क्वेश्चन आंसर का। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इसे शेयर कर दीजिएगा। और याद रखिए, हर शाम आठ बजे आपको मिलेगा एक नया वीडियो ओनली हमारे चैनल पर, और हर शाम छः बजे आपको मिलेगा एक नया क्वेश्चन, वो भी ओनली हमारे चैनल पर, ठीक है। तो आप दोनों टाइम विजिट करना ना भूलें। हमारे क्विज में आप अवश्य हिस्सा लें, वहां पर आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं होता है। ओनली क्वेश्चन को पढ़ना है, समझना है और उसके लिए वोट करना है, जो भी आपको राइट आंसर लगता है। उस क्वेश्चन का आंसर वो नेक्स्ट डे वाले क्वेश्चन के साथ आपको मिल जाता है, तो आप पीछे वाले क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट डे आप अपना मैच कर सकते हैं, ठीक है। अगर उसमें कोई आपको डाउट रहता है या आपको लगता है कि इसका आंसर है वो गलत है, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टेक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंस्टा या टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा रिक्वायरमेंट से संबंधित जो भी आपकी जॉब वगैरह निकलते हैं उनके वीडियो मिल जाते हैं। कोई भी टेक्निकल नोटिस आता है उसकी भी आपको वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाती है, ठीक है। Dear friend, wish you all the best.